नमस्कार मैंने पहले भी राज्य में कुरोना की स्थिति के बारे में बताया था और कुरोना संक्रमन में व्रधी की जानकारी दी थी इसे देखते हुए कुरोना जाज को और बढ़ाते हुए अब 1,25,000 से अधिक जाज प्रते दिन किया जा रहा है अब कुरोना मरीज की संख्या में प्रते दिन कमी आ रही है। कुरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए 5 मई से 15 मई 2021 तक बिहार में लॉकडाउन लगाया गया 23 मई को सहयोगी मंत्रीगन एवं पदादिकारियों के साथ बिहार में लागू लॉकडाउन के स्थिति के समिक्षा की गई 24 लॉकडाउन के सकारात्मक प्रभाव को देखते हुए अगले 10 दिनों अर्था 16 से 25 मई 2021 तक लॉकडाउन को विस्तारित करने का निर्णय लिया गया है जब से लॉकडाउन लागू किया गया है हम लोग सभी का ध्यान रख रहे हैं किसी की उपेक्षा नहीं की गई है और पूरी कोशी से कि हर जरूरत मंद तक सहायता पहुंचे इसके लिए कारेरत पूरी टीम पूरी लगन एवन परिस्रम के साथ लगी हुई है दिनांग 17 मई को 22 जिलों के सामुदाई किचिन का वर्चुल टूर के माध्यम से वहां चलाई जा रही वेवस्ताओं का जायजा ल किचिन के माध्यम से अच्छा खाना मिल रहा और कई लोगों ने यह भी कहा कि हम लोग खाना अपने बच्चों तथा बुजुर्गों के लिए घर पर भी ले जाते हैं लाभार्तियों ने सीधे संवाद के दौरान बताया कि सरकार ने इस परिस्तिती में जो कदम उठाये ह हैं वह सराहनी है राज्य के सभी 38 जिलों में 432 सामुदाई किचन चलाये जा रहा है हमने सामुदाई किचन को विस्तारित करते हुए हर प्रखंड में सामुदाई किचन खोलने का अंद्रदेश दिया है ताकि अधिक से अधिक जरूरत मंद इसका लाभ उठा सके सरकार की मंसा है कि लॉक्टाउन में मजदूर, निर्धन, निरास्रित, नेसक्त और जरूरत मंदों को दोनों वक्त सुद्ध भोजन विले और कोई पूखा न रहे सभी सरकारी अस्पतालों में रोगियों के परिजनों के लिए भी सामुदाई किचन के माध्यम से भोजन उपलब्द कराया जा रहा है होम आईसोलेशन में रहने वाले कोविड मरीजों एवं उनके परिजनों के लिए भोजन की विवस्ता करने का निर्देश दिया गया साथी सामुदाई किचन में आने वाले बच्चे बच्चियों के लिए दूद की विवस्ता करने का निर्देश दिया गया कुरोना के रोगी जो घर पर आइसोलेशन में रहकर इलाज रात हैं, उनके सरीर का ताप मान। एवं उख्शीजन इस्तर निअमित तोर पर स्वास्थ कारेकरतों द्वारा लिए जाने की सुरुवार्थ की गई है। जिन मरीज का ऑक्सीजन इस्तर कम होगा उनका चिकित्सिय प्रविक्षन में इलाज कराया जाएगा और जरूरत पढ़ने पर अस्पताल में भरती कराया जाएगा। मुझे विश्वास है कि दिन इच्छा सकती सकरात्मक सोच के साथ बिहारवासी कोरोना के खिलाब इस जंग में अवस्य सफल होगे। पहले की तरह पुना मैं अपील करता हूँ कि मास्क लगाएं, दोगज की दूरी बनाये रखें, हाथ साप रखें और समय आने पर ठीका आवस्य लगाएं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।